क्यों कोल इंडिया में आगे एक्शन बन सकता है, बता रहे हैं आशीष, पूरी डिटेल्स लेकर। आशीष बताइए।
सर इन्होंने ई-ऑक्शन का जो कैलेंडर है वो लॉन्च किया और यहाँ पर अगर आप देखें तो इंटरेस्टिंग ट्रेंड ये निकल कर आ रहा है कि 80 परसेंट टोटल बिक्री का एलोकेशन इस बार ये ई-ऑक्शन में करने जा रहे हैं। करना थोड़ा सा हाँ थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन एलोकेशन इसमें नहीं 80 परसेंट ग्रोथ यहाँ पर एलोकेशन में पिछले साल के मुकाबले देखने को मिली।
अच्छा, अभी कितना करते हैं? अच्छा अच्छा, ओके ओके, हम्म हम्म हम्म,
थोड़ी सी दिक्कत मैंने गलत बता दी आपको। 80 परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। आमतौर पर इनकी जो रेवेन्यू आती है 10 परसेंट के आसपास ही आती है ई-ऑक्शन से।
करेक्ट।
अब ई-ऑक्शन इसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है सर, एफएसए में अगर आप देखें तो प्राइजेज ऑलरेडी तय हैं, इससे ज़्यादा मार्जिन वो बना नहीं सकते हैं। लेकिन ई-ऑक्शन में अगर आप देखें तो क्योंकि ऑक्शन होता है तो यहाँ पर इन्हें अगर डिमांड ज़्यादा होती है तो इसका फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो एलोकेशन में काफ़ी बढ़िया बढ़त देखने को मिली। इनफैक्ट क्यू वन में अगर आप देखें तो अब तक जो पहली तिमाही चली गई है इसमें 22 मिलियन टन का एलोकेशन ऑलरेडी हो चुका है और यहाँ पर डिमांड के जो ट्रेंड्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। इनफैक्ट क्यू वन में भी अगर आप देखें तो पिछले साल के मुकाबले 115 परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर आपको देखने को मिली है। तो एलोकेशन लगातार बढ़ता जा रहा है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि 80 परसेंट की बढ़त, यानी जो पिछले साल चौवन मिलियन टन के आसपास था एलोकेशन ई-ऑक्शन का, इस बार सत्तानवे मिलियन टन होगा। वैसे भी अगर आप देखें तो सरकार के जो टारगेट्स हैं पूरे ओवरऑल कोल प्रोडक्शन के वो भी काफ़ी अच्छे हैं, तो इसका भी बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। लेकिन एक थोड़ी सी चैलेंजेस ये है कि पिछले साल के मुकाबले अगर आप देखें तो जो कोल की कीमतें इनमें सिग्निफिकेंट गिरावट आ गई है, लेकिन अगर वॉल्यूम्स बढ़ जाती हैं तो कुछ रिपोर्ट्स ऐसी हैं, कुछ एनालिस्ट ऐसे हैं जो ये बता रहे हैं कि हो सकता है कि इसका जो इम्पैक्ट है वो थोड़ा सा कम भी हो जाए। और फ़ायदा ये भी है कि मई के महीने में जैसे कि अपडेट देकर हमने आपको बताया था कि इन्होंने कुछ ग्रेड्स में जो कीमतें हैं वो आठ परसेंट तक बढ़ाई हैं, तो इसका भी करीब सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ करोड़ का फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिल सकता है। जिसके चलते सर एक ब्लूमबर्ग का जनरल कंसेंसस एस्टिमेट मैंने चेक किया कि कितने एनालिस्ट अगर आप देखें तो टोटल इस स्टॉक के ऊपर खरीदारी की राय दे रहे हैं, कितनी बिकवाली की राय दे रहे हैं और कितना होल्ड करने की राय दे रहे हैं और साथ में टारगेट कितना निकल कर आ रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो 60 परसेंट जो टोटल ब्रोकरेजेस हैं वो मान रहे हैं कि स्टॉक में आपको खरीदारी करनी चाहिए, 12 परसेंट होल्ड की राय दे रहे हैं और करीब करीब 28 परसेंट के आसपास ऐसे हैं जो बोल रहे हैं कि आपको स्टॉक में बेचना चाहिए। और जो टोटल 12 महीने के हिसाब से जो औसत लक्ष्य निकल कर आ रहा है वो दो सौ बासठ रुपये का है,
ओके, दो सौ बासठ रुपये का टारगेट इन कॉमन मतलब एवरेज निकल के आ रहा है और साठ परसेंट लोग कह रहे हैं कि खरीदो और बारह परसेंट बने रहे, अट्ठाईस परसेंट बेचे।
कॉमन एवरेज निकल के आ रहा है। हाँ,
और तेजी की वजह ये बता रहे कि ऑक्शन जो ई-ऑक्शन में जो ये कोयला बेचते हैं वो अस्सी परसेंट बढ़ जाएगा करीबन ओके, यानी कि दस परसेंट रेवेन्यू जो आता है वो अठारह परसेंट आएगा,
हम्म, उसका एलोकेशन अस्सी परसेंट बढ़ जाएगा। हाँ हाँ,
यस,
तो उसके ऊपर एडिशनल पैसे इनको मिलेंगे,
हायर मार्जिन होता है ई-ऑक्शन वाला
एग्जैक्टली सर।
हायर मार्जिन होगा।
तो बेटर, क्योंकि जो एफएसए वाले हैं वो तो डिसाइडेड ही रहते हैं, प्राइस भी रहता है, मार्जिन भी, बट इस पर बेटर मार्जिन मिलेगा नहीं।
हम्म, बिल्कुल जो हम्म, और जो ये पावर की जो डिमांड बढ़ रही है ना अब इनमें है ना ये, ये दीप ये ये बड़ा एक्शन आएगा थर्मल
हम्म।
हम्म, एक्चुअली
पावर वालों में, क्योंकि क्या है कि अभी तक पिछले पाँच छः सालों में थर्मल पावर में बिल्कुल भी कैपेसिटी बढ़ी नहीं है, किसी ने कैपेसिटी नहीं बढ़ाई, सबके सब जा रहे हैं रिन्यूएबल की तरफ, ठीक है।
जी। करेक्ट। हम्म।
अब रिन्यूएबल में जैसे सोलर में जा रहे हैं, तो सोलर में प्रॉब्लम क्या है, सोलर में जितनी भी कंपनियां हैं, आप कितना भी पावर प्रोड्यूस कर रहे हैं वो सुबह से लेकर शाम तक का रहता है, आप उसको स्टोरेज करने की कैपेसिटी इंडिया में है नहीं, अब बहुत ही नहीं के बराबर है।
हम्म। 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 कम है बिल्कुल। हम्म एब्सोल्युटली।
अब स्टोरेज के लिए सबसे बड़ा काम जेएसडब्ल्यू एनर्जी करने जा रहा है, और जेएसडब्ल्यू एनर्जी में पिछले कुछ दिनों में जो तेज़ी बनी हुई इस वजह से बनी कि वो स्टोरेज की बड़ी कैपेसिटी बना रहे हैं, लेकिन इसको बनने में चार पाँच साल लग जाएंगे, ठीक है।
जी। यस सर। टाइम लगेगा एग्जैक्टली।
तो जब तक स्टोरेज की कैपेसिटी नहीं बनती तो आप दिन दिन का तो ठीक है, लेकिन शाम को जो पावर की डिमांड, जो पावर की डिमांड इतनी बढ़ रही है वो, वो पूरी कहाँ से करेंगे?
आती है। हम्म।
इसलिए पावर के जो दाम भी बढ़ रहे हैं, पावर कंपनी जो इतनी तेज़ी में दिख रही है, कोई N T P C, J S W energy, उसके पीछे इसमें तीन तरह की कंपनियों में एक्शन होगा। पहला एक्शन होगा आपके लिए पावर इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनियां, जो इसमें आपकी भेल, एबीबी टाइप की कंपनियां ऐसी ये सारी आ गई।
हम्म।
दूसरा एक्शन होता है आपका पावर प्रोड्यूस करने वाली कंपनियां, जिसमें J S W energy, N T P C type की कंपनियां। तीसरा एक्शन होता है जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसमिशन में है, पावर ग्रिड वगैरह जैसी कंपनियां, ठीक है।
हम्म। एग्जैक्टली।
आ, लेकिन N H P C S J V N में उतना कैपेसिटी एक्सपांशन अब तक हुआ नहीं, अब जाने होने जा रहा है, तो शायद इसलिए वो थोड़े एंटिसिपेशन में चले हैं।
जी।
So I think power sector में जो बड़ा चेंज हो रहा है वो समझना चाहिए। और अब जो थर्मल पावर की डिमांड बढ़ेगी, जो रिलायबल, क्योंकि कैपेसिटी आई नहीं ना पाँच छः साल से, वहीं के वहीं है।
हम्म करेक्ट सर करेक्ट।
सो इसलिए कोल इंडिया भी लोग जो बुलिश हो रहे हैं वो बड़ा इंटरेस्टिंग है इसमें। और अगर कोल इंडिया जैसा स्टॉक अगर पंद्रह बीस परसेंट भी ऊपर का आप टारगेट रखते हो और अच्छा डिविडेंड यील्ड है, तो बहुत सारे लोग हैं जो खरीदना इसे चाहेंगे।